हरनेक सिंह जो कि कई आतंकवादी घटनाओं में शामिल था, उस व्यक्ति को कहीं ना कहीं छोड़ने की साजिश हो रही है।
वाह, ये क्या मजाक है? वोट की खातर हम अपने मुल्क के साथ गद्दारी करते हैं।
कौन है वो लोग?
केजरीवाल, शीला दीक्षित, प्रकाश सिंह बादल, वसुंधरा सरकार, कैप्टन साहब की सरकार, दिल्ली का गवर्नर, और मैं किसका नाम लूं?
क्या इन लोगों को आपसे राजनीतिक तौर पे खतरा है?
हाँ देखो, मेरे हाथ राजनीतिक आतंकवाद से खड़े हैं, बम्बा गोलियों के सामने अब भी तैयार हूं। VANDEMATARAM कहता हुआ बार बार शरीर पे पहले की तरह बम खाऊंगा। राजनीतिक लोगों से मैं नहीं लड़ सकता, ये मेरे आगे हाथ जोड़े।
तो इस आतंक से लड़ने के लिए क्या दिशा होनी चाहिए, ये तो आप बता सकते हैं।
जिस दिन हिंदुस्तान का ऑफिसर गलत को गलत और ठीक को ठीक कह देगा, उस दिन देश के अंदर आतंकवाद समाप्त हो जाएगा, उस देश के अंदर करप्शन समाप्त हो जाएगी।
क्या केंद्र सरकार से इनसे इन विषयों को लेकर कभी वार्ता नहीं हुई?
देखो, मैं किसी पॉलिटिकल बात पे नहीं पड़ना चाहता हूं, नरेंद्र मोदी जी हों कोई हो। एक शाम चिरागों में सजा रखी है, शर्त लोगों ने हवाओं में लगा रखी है, अंजाम की भी हम परवाह नहीं करते, जान हमने भी हथेली पे पा रखी है।
नमस्कार, INDIA NEWS के एक खास कार्यक्रम बेबाक बात में आपका स्वागत है। देश इस समय भी आतंकवाद के से जूझ रहा है और लगातार जूझ रहा है, रोज कोई ना कोई शहीद हो रहा है। लेकिन देश में आतंकवाद को लेकर, आतंकवादियों को लेकर अभी भी कहीं ना कहीं कुछ लोगों के दिमाग में, कुछ लोगों के मन में कहीं ना कहीं एक सॉफ्ट कॉर्नर डेवलप हो जाता है। आखिर में क्यों, जब देश इस आतंकवादियों से, आतंकवाद से इस तरह से जूझ रहा है, तो ये सॉफ्ट कॉर्नर वाले करने वाले कौन हैं, कौन सॉफ्ट कॉर्नर वाले हैं? आखिर में इसका असर देश की सुरक्षा पर क्या पड़ेगा? इन सब पर बातचीत के लिए आज हमारे साथ हैं आतंकवाद से जूझने वाले जिंदा शहीद मनिंदरजीत सिंह बिट्टा। बिट्टा जी नमस्कार।
VANDEMATARAM.
बिट्टा जी, अभी सबसे ताजा ताजा उदाहरण है, एक बड़ी सूचना है कि हरनेक सिंह जो कि कई आतंकवादी घटनाओं में शामिल था, आपके ऊपर हमले से लेकर यहाँ जो मिर्धा का अपहरण हुआ था उस अपहरण कांड में भी शामिल था, उस व्यक्ति को कहीं ना कहीं छोड़ने की साजिश हो रही है। आखिर में बड़ा सवाल इसी के साथ ये उठ रहा है कि आखिर में कौन है वो लोग जो इन आतंककारियों को, आतंकवादी मानसिकता वालों को कहीं ना कहीं सपोर्ट में खड़े हो रहे हैं।
एक होता है लोग सपोर्ट में खड़े होना, एक छह छह सरकारें उन आतंकवादियों को, देविंदर पाल सिंह भुल्लर और हरनेक सिंह बप्प जिन्होंने मेरे पे हमला किया, जिन्होंने मिर्जा जी के बेटे को जो सेंटर के मिनिस्टर से इसलिए किडनैप किया कि बिट्टा पे हमला करने वाला देविंदर पाल भुल्लर को सरकार छोड़े। पुलिस मुकाबला हुआ जयपुर के अंदर, वो बहादुर जरनैल भैरव सिंह शेखावत आज उसकी रूह को, आत्मा को शांति मिलती होगी। जिस बहादुर जर्नैल ने आतंकवादियों के आगे घुटने नहीं टेके, मुकाबला किया, RAJASTHAN की पुलिस ने मुकाबला किया, जिसमें आतंकवादियों को ढेर कर दिया, उसमें एक हरनेक सिंह बप था जो भाग गया। और उसके बाद उसने मेरे पे फिर हमला करने की कोशिश की और उसके बाद RAJASTHAN पुलिस ने उसको पकड़ा। आज जयपुर जेल में है, केस चल रहा है उसका, केस चल रहा है, जयपुर जेल में है। अब पंजाब सरकार ने यह कहा है ये सियासी कैदी है, सौ बेगुनाह।
हरनेक सिंह
हाँ, आप, आप चिट्ठी निकलवा लीजिए, RAJASTHAN गवर्नमेंट से चिट्ठी निकलवाइए, ये सियासी कैदी है, सौ बेगुनाहों के कत्लेआम करने वाला, कई बहनों के सुहाग उजाड़ने वाला, कई बच्चों को यतीम करने वाला, देशद्रोही का काम करने वाला सियासी कैदी कब से हो गया? ये पंजाब सरकार RAJASTHAN सरकार को कह रही है। और RAJASTHAN की पुलिस, RAJASTHAN की सरकार, RAJASTHAN के डायरेक्टर जनरल पुलिस, RAJASTHAN के जेल के डायरेक्टर जनरल पुलिस, RAJASTHAN का होम डिपार्टमेंट, वो कहता है जी हम केस को रिकमेंड कर रहे हैं। डायरेक्टर जनरल पुलिस, जिस बहादुर RAJASTHAN की पुलिस ने भैरों सिंह शेखावत के होते हुए उन आतंकवादियों को ढेर करके मिर्जा जी के बेटे को बचा लिया, नहीं तो मार देते, आज वही RAJASTHAN की पुलिस कहती है इस आतंकवादी को पंजाब में शिफ्ट कर दो। पंजाब में जो दविंदर पाल भुल्लर जिसने मेरे पे हमला किया उसको छोड़ने की तैयारी में है,
जी, ये कैसे आप कह सकते हैं कि देवेंद्र पाल सिंह भुल्लर को छोड़ने की तैयारी में क्या है?
है। पहले शीला दीक्षित दिल्ली की चीफ मिनिस्टर ने उसको जेल से कहा ये डिप्रेशन का शिकार है। जो लोग मेरे साथ शहीद हुए उनकी पत्नी, उनके बच्चे, मैं डिप्रेशन का शिकार नहीं हूँ। आतंकवादी, वो भुल्लर आतंकवादी जो लुधियाना के अंदर ट्रेन से सिखों को अलग कर दिया, ट्रेन से हिंदू भाइयों को निकाल के धाड़ धाड़ करके शहीद कर दिया और मेरे साथ पच्चीस बेगुनाह लोग मारे गए। उनका फिक्र शीला दीक्षित जी को बहुत आया कि इसको अब जेल से हॉस्पिटल में शिफ्ट कर दिया जाए। शिफ्ट हो गया, डिप्रेशन, उसका डिप्रेशन की सबको फिक्र है।
डिप्रेशन का इलाज
उसके बाद आए केजरीवाल साहब, देशभक्त, VANDEMATARAM, भारत माता की जय, तिरंगा झंडा लहराने वाले।
जी,
अब उसको बेगुनाहों के कातिल, देशद्रोही, तिरंगे झंडे का, राष्ट्र का अपमान करने वाले पे दया आई कि इसको अब आतंकवादी को फांसी से बचा दिया जाए। राष्ट्रपति को चिट्ठी लिख दी जाती है फांसी से बचाने के लिए। उसके बाद उसको पंजाब की जेल अमृतसर में शिफ्ट कर दिया जाता है। उसके बाद वहाँ का शिरोमणि अकाली दल और जो शिफ्ट किया जाता है, दिल्ली का गवर्नर जंग, जंगबीर गवर्नर, नसीब जंग गवर्नर रिकमेंड करता है, वो भी सरकार का एक चीफ मिनिस्टर का हिस्सा है। दो दो चीफ मिनिस्टर गवर्नर और वो रिकमेंड करते पंजाब जाता है। और पंजाब की सरकार श्रोमणी अकाली दल की सरकार, बादल सरकार, उसको कहते ना इसको जेल में नहीं अच्छा है, इसका इलाज नहीं होगा।
जो पिछली सरकार थी जी,
इस भुल्लर साहब को, सौ बेगुनाह के कातल को, बहनों के सुहाग उजाड़ने वाले को जे अस्पताल में शिफ्ट कर दिया जाता है। अब उसको एयर कंडीशन भी चाहिए, अब उसको टीवी भी चाहिए। जो डिप्रेशन का शिकार है उसको तो टीवी का किसी चीज का पता ही नहीं, उसको खाना भी अच्छा चाहिए और पुराने आतंकवादी भी उसको मिले, अखबारों में फोटो छप रही, वो तो हीरो बन गया। और उसके बाद अब की मौजूदा सरकार कहती है अब इसको छोड़ दिया जाए, छोड़ दिया जाए भुल्लर को।
अच्छा, भुल्लर को।
फाइल तैयार है, जैसे जब बप की फाइल तैयार है वो फाइल तैयार है, उधर से नया काम। जिस बप ने मिर्जा जी के बेटे को किडनैप किया, मेरे पे हमला किया, वो जयपुर पुलिस की रियासत में वो अभी जेल में है।
क्या बेटा साहब, एक बड़ा सवाल, बहुत बड़ा आपने सवाल उठा दिया। क्या ये जो आतंककारी थे, इन आतंककारियों को जिनकी गिरफ्तारी हुई, क्या उन आतंककारियों का छोड़ने का या उनको प्रश्रय देने का कोई षड्यंत्र देश में चल रहा है? क्या आपका क्या कहना है?
आप मुझे एक चीज बताइए, मैं सैंतीस साल से टेररिज्म के खिलाफ लड़ रहा हूं, सैंतीस साल जिंदगी के हो गए लड़ते लड़ते, मेरी जीवन के बचपन से लड़ाई शुरू की थी। कई मेरे साथ बहनों के सुहाग उजड़ गए के बच्चे यतीम हो गए। मेरे साथ कौन खड़ा है? मेरी कोई राजनीतिक लड़ाई नहीं। आतंकवादी के लिए छह छह सरकारें, छह छह चीफ मिनिस्टर आतंकवादी के लिए, बेगुनाहों के कातिल के लिए। और वकील कौन? राम जेठमलानी, कपिल सिब्बल कांग्रेस का लीडर, और आगे के एस तुलसी कांग्रेस का लीडर। तीन तीन वकील और पचास करोड़ रुपया इन आतंकवादियों पे खर्च हो जाता है और इधर मैं अकेला हूं। ये तो भगवान की कृपा है, बजरंग बली की कृपा है, गुरु महाराज की कृपा है कि मैं लड़ रहा हूं। देखो जी, मैं स्पष्ट कर,
पर बेटा जी, ऐसा क्या क्या लगता है कि क्या इन आतंककारियों को, इन आतंकवादियों को समर्थन दिया जा रहा है, कोई सपोर्ट किया जा रहा है या कुछ यूज किया जा रहा है, क्या है?
अरे आप फिर वही बात पे आ रहे हैं, आप कह रहे लोग, मैं कह रहा हूं हिंदुस्तान के छह छह चीफ मिनिस्टर गवर्नर समेत उसको सपोर्ट कर रहे हैं।
जी,
लोग कहां आ गए?
आखिर में ऐसा क्यों कर रहे हैं ये लोग?
नहीं, ये उनको पता होगा, उनको पता होगा। मैं देखो जी स्पष्ट आपको बिल्कुल स्पष्ट कह दूं, मैं बम्बो गोलियों से नहीं हारा, मैं मौत से नहीं हारा। जो बम्बो गोलियों से मेरा आधा हिस्सा शरीर का तबाह हो चुका है, उसमें दर्दें होती मुझे फूलों की तरह लगती है। क्यों? ये मेरी मातृभूमि की आजादी की रक्षा की लड़ाई है। यह लड़ाई उन जवानों के लिए है जो जवान मातृभूमि की सेवा करते हैं, उनके परिवारों की, उनकी बेसहारा, उनकी विडो, उनके बच्चों की रक्षा की लड़ाई है। मैं उसको, मुझे फक्र है। अगर बम खाए हैं तो मुझे फक्र है। आज मैं हार गया, आज मैं राजनीतिक आतंकवाद से हार गया, आज पॉलिटिकल सिस्टम से मैं हार गया।
कौन सा राजनीतिक दल है, कौन राजनेता है, आपको क्या लगता है?
नहीं नहीं नहीं, आप मुझे एक चीज बताइए, अब सारे आपको नाम ले दिए और मैं कहां से ऊपर से और ले आऊं, और अगली बार देखोगे दो और चीफ मिनिस्टर आ जाएंगे।
क्या सारे ही सब शामिल हैं? पर बेटा जी कहते हैं कि नरेंद्र मोदी की सरकार आने के बाद तो आतंकवादियों के विषय को लेकर दिशा और
देखो, मैं किसी पॉलिटिकल बात पे नहीं पड़ना चाहता हूं।
नरेंद्र मोदी जी हों, कोई हो, कहाँ इंटेलिजेंस एजेंसियां, यहाँ का प्रशासन कहाँ है, उनको नहीं पता वो क्या केस रिकमेंड कर रहे हैं। उनके बहादुर RAJASTHAN पुलिस के बहादुर जवानों ने मुकाबला किया, आज उसी आतंकवादियों को शह दी जा रही है। कल को एक बात याद रखिएगा, सरकार बदले आए मेरा उससे को लेना दे, मौजूदा सरकार उसमें चाहे यहां के डीजीपी मौजूदा हों, यहां के होम सेक्रेटरी हों, उस पेपर में जिस जिसने सिग्नेचर किए हैं, ये मैं एफिडेविट सुप्रीम कोर्ट में दूंगा, ये एफिडेविट अपने परिवार में दूंगा। अगर दो साल के बाद, साल के बाद, भुल्लर के छोड़ने के बाद अगर मेरे ऊपर हमला होता है तो RAJASTHAN के पुलिस के डायरेक्टर जनरल पुलिस, जेल के दूसरे होम डिपार्टमेंट जिस जिसने फाइलों पे, वो इसके जिम्मेदार होंगे, चाहे वो रिटायर भी हो जाएं।
जिम्मेदार
ये मेरा रिकॉर्ड में रखना और ये हमला मेरे पे होगा। ये नहीं कि दोबारा कोई सरकार बने वो जिम्मे, मौजूदा ऑफिसर अगर उनके राजनीतिक दबाव है, उन्होंने अपनी जिम्मेदारी को क्यों नहीं निभाया?
हाँ, बिट्टा साहब
नहीं, एक मिनट, राजीव गांधी पे हमला हुआ, राजीव गांधी जिंदा रहते आज। के एस नारायणन जो सुरक्षा सलाहकार रहे मनमोहन सिंह जी के आईबी के चीफ थे, अगर चंद्रशेखर, चंद्रशेखर गवर्नमेंट ने कहा था राजीव गांधी की एसपीजी हटाओ, उनको पता नहीं था कि इंदिरा गांधी को शहीद कर दिया गया है, इसके परिवार के बच्चों तक मार देंगे, क्यों सुरक्षा हटाई? क्यों आईबी ने नहीं लिखा? क्यों नहीं लिखा आईबी में कि खतरे की घंटी है? पर राजनीतिक प्रेशर के ऊपर सुरक्षा हटाई, राजीव जी का कत्लेआम हो गया, बेगुनाह व्यक्ति लीडर शहीद हुआ, इसकी जिम्मेदार आईबी थी। इसी तरह यहां की जिम्मेदार यहां की पुलिस के डायरेक्टर जनरल पुलिस, जेल के director general police, home department इसका जिम्मेदार होगा। आज मैं ऐलानिया कह के जाता हूं।
क्या बिट्टा साहब, ये बहुत बड़ा विषय आपने उठा भी दिया राजीव गांधी के विषय को लेकर। क्या ऐसा लगता है कि आपको कहीं ना कहीं सुरक्षा के मामले को लेकर, आतंकवाद के मामले को लेकर हम कहीं लेथार्जिक हो गए हैं या चुप हो गए हैं? इस पर चर्चा जारी रखेंगे, अभी लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक। ब्रेक के बाद बेबाक बात में आपका एक बार फिर स्वागत है। आज हमारे साथ हैं आतंकवाद के खिलाफ लंबी लड़ाई लड़ने वाले मनिंदरजीत सिंह बिट्टा। बिट्टा साहब, बात हो रही थी कि आखिर में ये आतंकवादियों को इस तरह की जो घटनाएं जो आपने बताई, चौंकाने वाली बात बताई, वो सामने आ रही है। क्या लगता नहीं है कि इससे देश में वापस एक आतंक का दौर शुरू हो सकता है, देश के सामने खतरा पैदा हो सकता है?
देखो जी, देखो जी, जब आप देखें छह छह सरकारें गवर्नर समेत चीफ मिनिस्टर, तीन तीन बड़े वकील, सरेआम आतंकवादियों ने मेरे ऊपर हमले किए, पच्चीस बेगुनाह लोग शहीद हुए, जख्मी कितने हुए पता ही नहीं। ये देखो तस्वीरें, सिर उठाया हुआ है, ये देखिए तस्वीरें बम ब्लास्ट की, ये देखो तबाही। हम इतनी जल्दी भूल जाते हैं, हमें वोट बैंक नजर आती है। शीला दीक्षित को चाहिए सिख वोट, क्या आतंकवादियों से सिख वोट मिलेगी? केजरीवाल आता है मुझे सिख वोट मिलेगी, पंजाब भेजो सिख वोट मिलेगी। पंजाब सरकार अभी अमरिंदर सिंह सिख वोट मिलेगी? वाई वाई ये क्या मजाक है? वोट की खातर हम अपने मुल्क के साथ गद्दारी करते हैं, अपने मुल्क के साथ तबाह करते हैं। उन जवान जो मेरे साथ शहीद हुए, वो जवान जो RAJASTHAN पुलिस के मुकाबला किया, जख्मी हुए, हम उनकी शहादतों के साथ, उनकी कुर्बानियों के साथ मजाक उड़ाते हैं।
मैं एक स्पष्ट कह दूं, मैं फिर कहूं, आपने सुना नहीं ध्यान से, बम्बों गोलियों मौत से बिट्टा नहीं हारा है। आज भी सामने बम पड़ा होगा, इस राष्ट्र के लिए जोर जोर से जंप मार करके अपना जीवन मातृभूमि के चरणों में दे दूंगा। दुश्मनों के सितम का खौफ नहीं, अपनों की वफा से डरते हैं, इन राजनीतिक लोगों से डरते हैं। मैं डरता हूं तो राजनीतिक आतंकवाद से डरता हूं। बम्बों गोलियों से मौत आएगी, बिट्टा शहीद कहलाएगा। बच्चे मेरे कहेंगे हमारा बाप देश के लिए शहीद हुआ, रुकिए। और जब मेरी राजनीतिक आतंकवाद से मौत आएगी, ये राजनीतिक आतंकवाद से मौत है ना, इस आतंकवादी की मदद करना सरकारों से, राजनीतिक आतंकवाद से मौत आएगी, मेरी मौत और जानवर की मौत में फर्क नहीं रहेगा। इसलिए मैं चाहता हूं अगर इच्छा मृत्यु देने वाला कोई तगड़ा वकील हो, कोई योद्धा हो भैरव सिंह शेखावत की तरह, एक करोड़ रुपया दूंगा, एक करोड़ आपके टेलीविजन पे नाम कर दे रहा हूं, एक करोड़ दूंगा। इच्छा मृत्यु मिल जाए, ऑर्डर आ जाए, एक करोड़ रुपया ले ले। है कोई माई का लाल दे दे, ये तो ये तो जानवर की मौत की तरह मुझे मरवा देंगे और उसके ऊपर फिर राजनीति करेंगे, फिर बड़े बड़े भाषण देंगे, बिट्टा बड़ा बहादुर था, बिट्टा बड़ा देशभक्त था, जिंदा है तो उसको जिंदा रहने नहीं देना, मर गया तो देशभक्त था। वाई?
और बिट्टा साहब, क्या लगता है कि कौन है ये जो राजनीतिक षड्यंत्र रच रहे हैं?
फिर आप वही कर रहे नहीं, उन्हें मेरी बात सुनो, आप फिर उसी नहीं, आप आप उसी बात पे फिर आ रहे हैं।
इन्हें मेरा मेरा मानना है कि आखिर में को, कि, कि, क्या फायदा आपको, क्या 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 फायदा उठाना चाहते हैं?
छह छह लोगों के नाम सुना दिए बार बार, केजरीवाल, शीला दीक्षित, प्रकाश सिंह बादल, वसुंधरा सरकार, कैप्टन साहब की सरकार, दिल्ली का गवर्नर, और मैं किसका नाम लूं बताइए आप, किसका नाम लूं? सरेआम नाम ले रहा हूं और रिकॉर्ड में है ये। आप जाके अपने पत्रकार को जाके रिकॉर्ड निकालिए, मेहनत कीजिए, अपने पत्रकार से मेहनत कराइए आप। और मैं किसका नाम लूं? मैं कोई आम सड़क पे जाते हुए आदमी का नाम ले रहा हूं
तो क्या क्या तो, तो, तो क्या इन लोगों को आपसे राजनीतिक तौर पे खतरा है?
है?
राजनीतिक तौर पे खतरा है?
राजनीति मैं करता नहीं, मैं तो मैं तो बोनस की जिंदगी में हूं। देखो सुनो, राजनीति खतरा उसको होता है जिसने चीफ मिनिस्टर बनना है, जिसने एमपी बनना है। चीफ मिनिस्टर तो 96 में बेअंत सिंह जी की शहादत के बाद मैंने छोड़ी। मैंने जनाब उस वक्त इलेक्शन लड़ा था, मैं इलेक्शन लड़ने का शौकीन नहीं हूं। जब आतंकवादियों ने कहा था बिट्टा इलेक्शन लड़ेगा, बम्बों से उड़ा देंगे, जब वोट डालने जाएगा हाथ काट देंगे, जब बेगुनाहों के खून हो रहे थे, जब बहनों के सुहाग उजड़ रहे थे, जब बच्चे यतीम हो रहे थे, उस वक्त इलेक्शन लड़ा था। मैं नहीं लड़ना चाहता था, इलेक्शन लड़ा, आतंकवादियों का जवाब दिया, गोली का जवाब गोली दिया, और उसके बाद सरकार बनी, लोकतंत्र लाए, बहनों के सुहागों की रक्षा की, VANDEMATARAM कह कह के पूरे देश में चले गए। राजनीतिक खतरा क्या? राजनीति क्या है? क्या राजनीति? सबसे पहले प्रथम राष्ट्र, राजनीति गंदी है, राजनीति घटिया है, प्रथम राष्ट्र सबसे बड़ा है। जिस इंसान की जिंदगी बोनस की हो, इतनी बार मौत को देख चुका, पल का पता नहीं। और मैं मैं राजनीति की बात करूं, राजनीति मेरा धंधा पेशा नहीं।
BITTA साहब, पर एक बड़ी बात यह है कि क्या ये सरकार जो अभी है, तमाम सरकारें, क्या ये आतंकवाद से निपटने में सही सक्षम और सही दिशा नहीं?
मैं किसी को अब कुछ नहीं कहूंगा, मैं कह के थक गया।
ये बड़ा सवाल है BITTA साहब, क्योंकि क्या है, आप आतंकवाद से बहुत लंबे लड़ रहे हैं, क्योंकि ये एक बड़ा सवाल उठता है कि एक
अरे नहीं, सवाल मैं कुछ मैं कुछ मैं आपको देखो जी, मैं छह नाम ले दिए आपको, इससे बड़े नाम क्या दूंगा। अब मैं फिर वकालत करता फिर ये बुरा है ये अच्छा भाई, मैं पॉलिटिक्स नहीं करता हूं, मैं आपके सामने नाम दिए, आप तसल्ली कीजिए, रिसर्च कीजिए, अपने पत्रकार को भेजिए।
तो इस आतंक से लड़ने के लिए क्या दिशा होनी चाहिए ये तो आप बता सकते हैं, क्या दिशा?
कौन सी दिशा? जो आदमी राजनीतिक आतंकवाद से हार गया, बम्बो गोलियों से नहीं आ रहा, वो अब क्या दिशा देगा?
पर आपने लंबी लड़ाई लड़ी है, आप बता सकते हैं।
नहीं, मैं कह रहा हूं लंबी लड़ाई लड़ी, जितना मेरे में दम है अब भी लड़ाई आतंकवादियों से लड़ूंगा। भैया राजनीतिक आतंकवाद से मैं नहीं लड़ सकता, मैं नहीं लड़ सकता।
तो आपको क्या लगता है कि
मेरे हाथ आ देखो, आ देखो, मेरे हाथ राजनीतिक आतंकवाद से खड़े हैं, बम्बो गोलियों के सामने अब भी तैयार हूं, VANDEMATARAM कहता हुआ बार बार शरीर पे पहले की तरह बम कहूंगा। राजनीतिक लोगों से मैं नहीं लड़ सकता, ये मेरे आगे हाथ जोड़े, इनसे लड़ने से मेरी मौत आ जाए वो अच्छी है। इतने खतरनाक होते हैं ये, और इनके नीचे प्रशासन भी ऐसा खतरनाक बन जाता है अपनी अच्छी पोस्टिंग लेने के लिए, जी हजूरी जी हजूरी करने के लिए राजीव गांधी की तरह फिर मैं ऐसे कत्ल करा देते। आपको पता है जब मेरे पे दिल्ली ब्लास्ट हुआ, एक दिन पहले मेरी सुरक्षा हटी थी। 91 में राजीव गांधी मारा गया, सुरक्षा हटी। 93 में मेरी सुरक्षा हटी, 15 दिन अपना 15 दिन में सुरक्षा मिली, 15 दिन में हटा दी, अगले दिन ब्लास्ट हुआ। इसको कहो, क्या कहोगे? राजनीतिक आतंकवाद। आज तक बम्बों गोलियों के आतंकवाद से दुखी नहीं हूं, राजनीतिक आतंकवाद से अभी तक दुखी हूं। यह आपके सामने है कि RAJASTHAN पुलिस, RAJASTHAN सरकार इस आतंकवादी को छोड़ने के लिए क्यों प्रचार कर रही है, मुझे बताए वो।
आप जिस राजनीतिक आतंकवाद की कह रहे हैं, तो इसका मतलब यह है कि देश में आतंकवाद से खुद जनता को ही खड़ा होना पड़ेगा?
देखो सुनो मेरी बात, जनता के लिए केजरीवाल भी खड़ा हुआ था, आप भी उस आंदोलन में शामिल थे, ये कैमरामैन भी शामिल था, मैं भी घर बैठे उसके आंदोलन में शामिल था। क्यों? हम कहते थे नई आजादी मिलेगी इस राष्ट्र को। हिंदू मुस्लिम सिख ईसाइयों के तिरंगे झंडे को हिलाया जाता था, हम इमोशनल हो गए, VANDEMATARAM भारत माता की जय बोला जाता था। हम मर जाएंगे, लोकपाल बिल नहीं आया तो मरे, मरने लगे, मौत सामने आई, कहते जूस लाओ, जूस आता गया, VANDEMATARAM VANDEMATARAM बोलते जूस पिया, VANDEMATARAM समाप्त। एक कुर्सी सत्ता संभाल गया केजरीवाल, दूजे महात्मा गांधी के विचारधारा को धक्का दे के भेज दिया। कौन सी विचारधारा, कौन से लोग कितनी देर तक लोगों को मूर्ख बनाएंगे? भगवान कृपा करे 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 और लोग मूर्ख ना बने, इन नेताओं से ना बने। हमारे रूप कुछ और है, अंदर कुछ है। मुंह में लहर बहर, हाथों की हड़ताल, गले सड़े पड़े, अंदर कुछ नहीं है। अगर आप कहो कि हिंदुस्तान को आजादी है, हिंदुस्तान आजाद था, लाल बहादुर सरदार पटेल तक हिंदुस्तान आजाद था। उसके बाद हम राजनीतिक गुलामी में जीते हैं और आप पॉलिटिकल टेररिज्म में जीते हैं। को मेरी बात किसी को अच्छी ना लगे, राजनीतिक सत्ता में बैठे हुए व्यक्ति को दूसरे दिन मुझे समाप्त होना पड़ेगा, दूसरे दिन मेरी जान चली जाएगी। इसको कहते हैं पॉलिटिकल टेररिज्म, जिसकी दर्द कहां होती है? ब्रेन, ब्रेन हेमरेज, हार्ट, अणख वाले जो लोग होते हैं हमारे जैसे, हार्ट, शुगर खत्म हो जाता है, बम्बो गोलियों की जरूरत है, उसको मेंटली टॉर्चर इतना कर दिया जाता है। अब जैसे आप देखिए RAJASTHAN के अंदर, अरे डायरेक्टर जनरल पुलिस ने कैसे रिकमेंड किया भाई, डायरेक्टर जनरल पुलिस जेल ने कैसे रिकमेंड किया भाई, होम डिपार्टमेंट ने कैसे रिकमेंड किया नहीं, क्यों चीफ मिनिस्टर वसुंधरा राजे को कहा कि ये खतरनाक आतंकवादी है मैडम, ये अगर दोबारा छुट गया पंजाब वाले छोड़ देंगे और बिट्टा को और कई बेगुनाहों का कत्ल करेंगे। क्यों वर्दी में पहने हुए, आईपीएस की वर्दी पहने हुए उन्होंने अपनी जिम्मेदारी नहीं निभाई? मेरा उनसे सवाल है, क्या आप राजीव गांधी की तरह के नारायणन के जो आईबी के चीफ थे उसके उसूलों पर चलना चाहते हैं? राजीव गांधी इन पुलिस अधिकारियों की, ये आईबी की गलतियों से राजीव गांधी गया। राजीव गांधी का पॉलिटिकल मर्डर था, अधिकारियों ने सुरक्षा हटाई क्यों? आज यही मेरे साथ हुआ है।
फिर साहब, लेकिन एक बड़ा सवाल है, आपने तमाम बहुत बड़े आरोप भी लगा दिए हैं, लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि क्या इस विषय को लेकर आपकी RAJASTHAN सरकार से, मुख्यमंत्री से और यहाँ के विशेषकर डीजीपी से इस विषय को लेकर बात हुई क्या? इस पर चर्चा जारी रखेंगे, दो मिनट अभी लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक।
माँ का दूध बच्चे की शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य के लिए बेहद जरूरी है। बच्चे के जन्म के एक घंटे के अंदर उसे माँ का दूध पिलाएं और छह महीने तक केवल माँ का दूध ही पिलाएं। बच्चे को जन्म घुट्टी, शहद, चाय आदि जन्म से छह महीने तक बिल्कुल न दें। कुश्ती हो या जिंदगी का अखाड़ा, जीतता वही है जिसने माँ का दूध पिया हो।
मन्ने भी माँ का दूध पिया से।
माँ का दूध यानी स्वस्थ बचपन और सफल जीवन की नींव।
ब्रेक के बाद बेबाक बात में आपका एक बार फिर स्वागत है। आज हमारे साथ हैं आतंक के खिलाफ लंबे समय से लड़ाई लड़ रहे मनिंदरजीत सिंह बिट्टा। बिट्टा साहब, बात हो रही थी कि आखिर में इतने बड़े आरोप लग गए, लेकिन क्या आपकी किसी सक्षम अधिकारी के साथ इस, इस विषय पे कोई चर्चा हुई या सूचना हुई उनको?
नहीं, मुझे तो अभी पता चला, मैं आ गया यहाँ पे। अब मैं लेटर वसुंधरा जी नहीं, वसुंधरा जी के लिए लेटर जो बनाया है मैं लेके आया हूं।
अच्छा, अभी तक आपको पता नहीं।
अब वो बेचारी कहीं बिजी होगी इलेक्शनों में, मैं कोई शिकवा गिला करूं ठीक नहीं, पर उनके लेटर पहुंचा दूंगा और आपके माध्यम से भी।
पर आपको क्या लगता है इसमें कोई कॉन्स्पिरेसी है और इसमें जो अधिकारी हैं वो खुद शामिल हैं, ऐसा क्या लगता है आपको?
नहीं, अधिकारी कोई शामिल नहीं है। अधिकारी तो पॉलिटिशियनों को सलूट मारते, जैसे राजीव गांधी को, राजीव गांधी के कत्ल केस के अंदर नारायणन हिंदुस्तान के प्राइम मिनिस्टर नरसिम्हा राव जी का सुरक्षा सलाहकार था और चंद्रशेखर गवर्नमेंट में आईबी का चीफ था।
जी जी जी
उन्होंने कहा सुरक्षा हटा लो, कहना सर राजीव गांधी दुनिया से चला गया। मैंने राजीव गांधी की डेथ से एक महीना पहले कहा था अपने दोस्त को, दस जनपद के लॉन के अंदर राजीव गांधी जिंदा नहीं रहेंगे। कहता क्यों? मैं कहा अंदर आए या रिटायरमेंट वाले पुलिस, दिल्ली पुलिस के अधिकारी लगा दिए, एसपीजी तो है नहीं, कोई भी मार देगा, क्योंकि खालिस्तानियों से खतरा, तमिल वाले से खतरा। और वही हुआ। मेरे जैसे उस वक्त नौजवान को मेरी उम्र कुछ भी नहीं होगी, पच्चीस, छब्बीस, सताईस, अट्ठाईस साल, उनतीस साल होगी, तीस होगी मेरी उम्र। मेरे जैसा व्यक्ति कहता है सुरक्षा की जजमेंट करके राजीव गांधी जिंदा नहीं रहेगा। आईबी कहां थी, प्रशासन कहां था, सरकारें कहां थी, राजीव गांधी के आसपास के लोग कहां थे? मैं पूछना चाहता हूं आपको, कहां थे वो, कहां थे?
तो आपको क्या लगता है कि ऑफिसर्स का जजमेंट गलत था या पॉलिटिकल डिसीजन था?
ऐसा है ये कोई ऑफिसर नहीं, मैंने आपको कहा नहीं राजनीतिक गुलामी, राजनीतिक गुलामी। जिस दिन हिंदुस्तान का ऑफिसर गलत को गलत और ठीक को ठीक कह देगा, उस दिन देश के अंदर आतंकवाद समाप्त हो जाएगा, उस देश के अंदर करप्शन समाप्त हो जाएगी। पर आजकल अधिकारियों को पोस्टिंग चाहिए, सौ में से नब्बे अधिकारियों को तो अच्छी पोस्टिंग चाहिए, चाहे उसके लिए किसी का पॉलिटिकल मर्डर करना पड़े, कर, कर डालो। जैसे राजीव गांधी का कत्ल हुआ, जैसे मेरे पे दिल्ली में ब्लास्ट हुआ, जैसे अभी हरनेक सिंह बब को RAJASTHAN की पुलिस छोड़ के पंजाब भेजना चाहती, इनसे कुछ भी करा लो।
जी।
आज मैं आया हूं, कल को मुझे जैमर की गाड़ी ना दो, सुरक्षा की गाड़ियां कम कर दो, कोई रिमोट दबा के मुझे हटा देगा, इनका क्या है? कह रहो जी बिट्टा आ रहा है, बिट्टा की सुरक्षा को कम कर दो, ऐसे ही करना, बिट्टा मर गया कौन पूछेगा। पर मैं तो जिंदा जी सब कुछ लिख के जाऊंगा। याद रखिए, रिटायर होने वाले पुलिस अधिकारियों, होम सेक्रेटरी साहब, पूरे नीचे के क्लर्क से लेके ऊपर तक याद रखना, मेरे इतिहास को चेक कर लो। मैंने जिंदगी में मातृभूमि के लिए अपने शरीर के टुकड़े टुकड़े दिए, कोई एहसान नहीं किया है। आपको मेरे मरने के बाद सरकार को रहे या ना रहे, आपको सुप्रीम कोर्ट के अंदर देश की जनता के सामने जवाब देना होगा। याद रखिएगा, इतिहास बना के जाऊंगा।
बिट्टा साहब, क्योंकि आप एक बड़े लंबे समय से लड़ाई लड़ रहे हैं और आप एक पहुंच वाले व्यक्ति भी हैं, क्या केंद्र सरकार से इनसे इन विषयों को लेकर कभी वार्ता नहीं हुई?
देखो जी, मैं इसके देखो जी मेरी बात सुनो, VANDEMATARAM भारत माता की जय तो आज हम आम बोल लेते हैं, VANDEMATARAM भारत माता की जय।
क्योंकि भुल्लर का मसला आया और जी।
मैं ही देशभक्त हूं बस, बाकी तो सब भेड़े बकरियां हैं, ये तो हर जगह पे आ गया, चाहे केजरीवाल ले लो चाहे और ले लो, जो मेरी मेरी जिंदगी का है। आज मैं आपको बता दूं, VANDEMATARAM बोलना, भारत माता की जय बोलना, बम्बों और गोलियों पे और कांटों के रास्ते में चलना पड़ता, हम चले हैं। आजकल लोग VANDEMATARAM भारत माता की जय बोल करके अपने आप को देशभक्त मानते हैं। कोई हिंदूवादी नेता, मैं ही बड़ा हिंदू हूं। अरे यार, मुझे को पूछे तू कौन है, बड़े बड़े चैनलों पे बहस होती, मैं कहा मेरे से धर्म पूछ, मेरा धर्म क्या है? मेरा धर्म भारत मां, मेरी जात VANDEMATARAM, भारत मां में पैदा हुआ और दोबारा इन राजनीतिक गलतियों से, इन पॉलिटिकल टेररिज्म से मेरी मौत आएगी। भगवान से एक ही हनुमान जी गुरु महाराज के सामने प्रार्थना करता हूं, इतना वक्त दे देना।
भारत माता की जय, VANDEMATARAM करता हुआ मातृभूमि तेरे चरणों में चले जाऊं, मुझे कोई दिक्कत नहीं। कौन सा हिंदू, कौन सा मुसलमान, कौन सा सिख, कौन सा ईसाई, आपस में बंटवारा कराते हैं हम। सबसे बड़े हम, हमारे लिए प्रथम राष्ट्र, और वो मेरे शरीर के अंदर है, कोई निकाल नहीं सकता। VANDEMATARAM बचपन से बोलते हैं, कोई निकाल नहीं सकता। पर हम VANDEMATARAM बोलते हैं तो दिल से बोलते हैं, दिखावा नहीं करते। जय सिया राम बोलते हैं, दिल से बोलते हैं, दिखावा नहीं करता। और बता दूं, मुझे बालाजी मेहंदीपुर मंदिर सामने चौदह साल से जनाब आता हूं, चौदह साल हाजिरी भरता हूं चरणों में।
जी
देश की में मुसीबत आई थी, बालाजी ने देश की मुसीबत पूरी की। तीसरे चक्कर में चिकन मटन नॉन वेज सब छोड़ दिया। हनुमान चालीसा सुबह शाम पढ़ता हूं, गुरु महाराज का पाठ जपजी साहब और हनुमान चालीसा पढ़ता हूं। जब मुसीबत आई, राम सेतु टूट जाएगा, उस दिन बालाजी को कह दिया, बालाजी जहां आपके मंदिर आना छोड़ दूंगा, जहां हनुमान चालीसा पढ़ना छोड़ दूंगा, आपके साथ राजनीति नहीं करूंगा। जय सिया राम। गया था राम सेतु, धोती पहन करके, तिलक लगा करके, की कुआं को स्नान करके कहा था, हे राम जी, हे हनुमान जी, जिस दिन आपका राम सेतु टूटेगा, शरीर का बम्बों से बचा हुआ शरीर का हिस्सा आपके चरणों में चले जाएगा, राम सेतु नहीं टूटेगा। मैं जय श्री राम, जय बजरंग बली के साथ, हनुमान जी के साथ धोखा नहीं करूंगा। अगर राम सेतु नहीं तो हनुमान जी नहीं, राम सेतु नहीं तो राम जी नहीं, इसलिए शपथ ली थी। उसके बाद नितिन गडकरी आए, हिंदुस्तान के ट्रांसपोर्ट शिपिंग मिनिस्टर, सबसे पहले उन्होंने फैसला किया कि राम सेतु नहीं टूटेगा। हमने कहा बोलो जय सिया राम। हम वो जय सिया राम बोलने वाले हैं, हम चेहरे से कुछ अंदर से कुछ नहीं है। याद रखिएगा, याद रखिएगा, हमें कुछ समझे ना समझे, पर हमारे मरने के बाद बम्बों से ये लोग समझेंगे कि इनसे बहुत बढ़िया गलतियां हुई हैं।
हाँ, बिरला साहब, एक आखिरी सवाल, क्योंकि सबसे बड़ा सवाल जिस बात को उठाया है, एक भुल्लर और हरनेक सिंह दो मामले हैं जो भुल्लर पहुंच चुका है पंजाब में और उसको छोड़ने की आप बता रहे हैं कोशिश हो रही है, हरनेक सिंह का भी रास्ता वो तय हो रहा है। कितना खतरा है, क्या है खतरा इससे, और विशेषकर आपके खिलाफ तो है ही, लेकिन शांति को भी और कितना खतरा है?
देखो जी, आतंकवादी आतंकवादी है, वो अपनी कभी विचारधारा को नहीं छोड़ता। फॉरेन से फंडिंग आती, आईएसआई से फंडिंग आती, अपनी विचारधारा को नहीं छोड़ता। याद रखिएगा, आतंकवादी आतंकवादी हैं। ये पंजाब को हिंदुस्तान से तोड़ने के लिए, पंजाब में खालिस्तान बनाने के लिए किसी हद तक जा सकते हैं, और पंजाब में खालिस्तान नहीं बन सकता जितनी देर हम जिंदा हैं। ना बना था, ना बना है, ना बनेगा। आएगा भी खालिस्तान गंदी हनेरी की तरह हमारी लाशों से निकल के चले जाएगा। खालिस्तान बनने नहीं देंगे, ना हमने बनने दिया। इनका वही है क्या RAJASTHAN के जो पुलिस अधिकारी पंजाब में खालिस्तान बनाना चाहते हैं, क्या पंजाब को इस देश से तोड़ना चाहते हैं? क्या देशद्रोहियों को जेल से छुड़वा करके पंजाब में भेज के वहां से पंजाब सरकार छोड़ दे, वो कराना चाहते हैं? पूछना चाहता हूं RAJASTHAN की प्रशासन को, RAJASTHAN की पुलिस को, RAJASTHAN की सरकार को। हम डरते नहीं, जितनी बम्बो गोलियों से नहीं डरते। एक शाम चिरागों में सजा रखी है, शर्त लोगों ने हवाओं में लगा रखी है, अंजाम की भी हम परवाह नहीं करते, जान हमने भी हथेली पे उठा रखी है।
जान हथेली पर भी हमने लगा रखी है। निश्चित तौर पे मनिंदरजीत सिंह ने एक बड़ा विषय ऐसा उठाया है जो वास्तव में देख, देखा जाए तो देश की सुरक्षा के लिए एक बड़ा एक विषय बन चुका है। आखिर में आतंककारियों को छोड़ने की ये जो कोशिश हो रही है, आतंककारियों को जो ये सहूलियत देने की कोशिश हो रही है, निश्चित तौर पे देश की सुरक्षा के लिए बड़ा सवाल आज BITTA जी ने उठाया है। अगले हफ्ते फिर मिलेंगे एक और हस्ती के साथ। नमस्कार।